बिहार विधानसभा चुनाव के पहले बिहार में यात्राओं का दौर शुरू है। तेजस्वी यादव यात्रा पर है, गिरिराज सिंह यात्रा पर है, तो अब एक नए नेता के रूप में उभर कर आए हैं जो व्यवसायी भी रहे हैं और अभी बिहार में अपने संगठन को मजबूत कर रहे हैं, अपने पाए अपने समाज के लोगों को मजबूत करने के लिए यात्रा पर हैं। ये निशिकांत सिन्हा कुशवाहा, अब सिन्हा भी और कुशवाहा भी लिखते हैं। सर, आप यात्रा पर हैं, सबका तो अपना अपना विजन है, आपका विजन क्या है?
मेरा विजन देखिए, मेरा मेरे लाइफ में तीन ही लक्ष्य है, मेरा तीन ही सपना है कि पहला मैं अपने राज्य बिहार को मजबूत और एक सशक्त समाज बनाऊं, और तीसरा अपने दलित, शोषित, वंचित, अल्पसंख्यक लोगों को उनका हक दिलाऊं।
पहले कहाँ रह रहे थे, क्या कर रहे थे? ये
मैं मैं बिहार मैं बिहार के नवादा ज़िला से मैं बिलोंग करता हूं और 20 साल से मैं गुजरात में रह रहा हूं। मैं 20 सालों से मैं अपना बिजनेस कर रहा हूं। मेरी आईटी के क्षेत्र में कंपनी है और पिछले पाँच सालों से मैं समाज का सेवा कर रहा हूं, खासकर शिक्षा के क्षेत्र में। बहुत सारे गरीब बच्चे को हर साल मैं करीब 25 से 30 बच्चे को गोद लेता हूं, उनको फाइनेंशियली सपोर्ट करता हूं और जो भी बच्चे के अंदर, उनके अंदर काबिलियत होती है, जुनून होता है कि भाई मुझे आईएएस बनना है, आईपीएस बनना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, तो उनका पढ़ाई का सारा खर्चा उठा के मैं अगर कोई दिल्ली पढ़ना चाहते हैं तो उनका दिल्ली के कोचिंग क्लास में एडमिशन करवाता हूँ, कोई कोटा पढ़ना चाहते हैं तो कोटा करवाता हूँ, जो पटना रहना चाहते हैं उनको पटना में एडमिशन करवाता हूँ। तो ऐसा नहीं कि मैं आज से समाज सेवा कर रहा हूँ, मैं पिछले पाँच सालों से लगातार मैं अपने समाज के लिए सेवा कर रहा हूँ। बहुत सारे हॉस्टल मैंने बनवाए हैं, बहुत सारे मैं धर्मशाला भी बनवाए हैं, बहुत सारे बच्चे को मैं फाइनेंशियली मैं सपोर्ट करता हूँ। तो इस तरह से मेरा चलता रहता है।
आपने कहा पाँच सालों से हम सेवा दे रहे हैं, लेकिन अब चुनाव का वक्त है, इस वक्त आप सुर्खियों में आ रहे हैं, आप लोगों के बीच आ रहे हैं।
जी। नहीं नहीं, सुर्खियों में हम अभी से नहीं आ रहे। मैं वही बोल रहा हूँ कि समाज सेवा ऐसा नहीं कि मुझे राजनीतिक में आना है इसलिए मैं समाज सेवा कर रहा हूँ। अगर मुझे राजनीतिक में आना होता तो मैं पाँच साल से समाज कर रहा हूँ, आज तक मेरा कभी भी कोई भी पोस्ट नहीं देखे होंगे। मैं पिछले पाँच सालों से हर साल मैं अपना इनकम का सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो पैसा है मैं अपने समाज के ऊपर खर्चा कर रहा हूँ। तो मैं दो हज़ार उन्नीस से मैं समाज का सेवा कर रहा हूँ। दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक आप कहीं भी मेरा पेपर में कुछ नहीं देखे होंगे, कहीं फेसबुक पे नहीं देखे होंगे, कहीं ट्विटर पे नहीं देखे होंगे कि निशिकांत सिन्हा हर साल पच्चीस बच्चे को आर्थिक मदद कर रहा है या निशिकांत सिन्हा इस धर्मशाला में इतना लाख का डोनेशन दिया। अगर मुझे राजनीति करनी होती तो मैं दो हज़ार उन्नीस से अपना मैं ब्रांडिंग करता, क्योंकि मैं बिजनेसमैन हूँ, मुझे पता है कि मार्केटिंग कैसे करनी है, ब्रांडिंग कैसे करनी है। लेकिन मैं दो हज़ार उन्नीस से मैं अपना ब्रांडिंग नहीं कर रहा हूँ। जब मैं समाज के लिए समाज सेवा शुरू किया, मैं जब लोगों से मिलना जुलना शुरू किया, मैं जब लोगों के लिए काम करना शुरू किया, तो मुझे कहीं ना कहीं ये एहसास हुआ कि अपने समाज को मजबूत करने के लिए जहां मैं शिक्षा के ऊपर काम कर रहा हूं, वहीं मैं अपने समाज को मजबूत करने के लिए राजनीति के ऊपर भी क्यों ना काम करूं। और दो हज़ार चौबीस में जो लोकसभा का जो हमारी समाज का जो हालात हुआ कि भाई आज के टाइम में हमारा समाज का एक केंद्र में मंत्री तक नहीं है, तो जो चीज़ हमारा 2024 में हमारे समाज के साथ हुआ वही 2025 में ना हो, इसलिए मुझे ये जन आशीर्वाद संवाद करना चालू किया।
पच्चीस में क्या आप पार्टी बनाएंगे, भागीदारी निभाएंगे चुनाव?
नहीं, वो हमारे समाज फैसला लेगी। मैं वही बोल रहा हूँ, अगर हमारे समाज को जो हक चाहिए, अगर दूसरे कोई हक देने के लिए तैयार है, जो इज्जत चाहिए अगर दूसरे पार्टी देने के लिए तैयार है, तो मुझे पार्टी बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। मुझे राजनीतिक में आने की, अगर मैं राजनीतिक में आता हूँ तो मैं एक बिजनेसमैन कितना चीज़ त्याग करके आ रहा हूँ मुझे पता है, कितना चीज़ सेक्रीफाइस करके आ रहा हूँ मुझे पता है। मेरा बिजनेस के ऊपर इफेक्ट पड़ने वाला है, मुझे फाइनेंशियली इफेक्ट पड़ने वाला है, मेरा बिजनेस ख़त्म हो जाएगा। लेकिन सब कुछ ये सब त्याग करके सिर्फ अपने एक समाज के लिए कि हमारा समाज हर क्षेत्र में मजबूत समाज कैसे बन सके और जो हमारे दलित, शोषित, वंचित लोगों का जो अल्पसंख्यक लोगों का जो हक है, उनका हक उनको कैसे मिले और हमारा बिहार विकसित कैसे करे।
आपके समाज से दो बड़े नेता हैं, उपेंद्र कुशवाहा जो कि काफ़ी दिनों से आपके समाज के नेता के रूप में जाने जाते हैं, अभी सम्राट चौधरी भी बीजेपी आगे किया है।
हम्म। हम्म।
आप कह रहे हैं कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, तो अगर चुनाव नहीं लड़ते हैं तो क्या इन दोनों को आप सपोर्ट करेंगे?
देखिए, कुछ उपेंद्र कुशवाहा जी हमारे गार्जियन हैं, कुशवाहा के नेता थे और कुशवाहा के नेता हैं भी, इसमें कोई दो बात ही नहीं है। और उनको जिस तरह से लीड करना था समाज को, उन्होंने लीड किया, उनको जितना अपना देना था उन्होंने किया, लेकिन कहीं ना कहीं जो अपने को इज्जत और जो हक मिलनी चाहिए था कुशवाहा को, वो नहीं मिल पाई। उसी के लिए हम आगे मैदान में, हो सकता है मैं उनका हाथ भी मजबूत कर सकता हूँ या तो मेरा हाथ भी मजबूत कर सकते हैं, वो कुछ भी हो सकता है। तो जो उद्देश्य उनका है कि उनको भी समाज को मजबूत करना, मेरा भी उद्देश्य वही है कि मुझे अपने समाज को मजबूत करना है।
एक लास्ट सवाल है, आप कुशवाहा समाज से आते हैं, तो बिहार में अगर एक जाति की बात करें तो यादव के बाद सेकेंड नंबर कुशवाहा का
हाँ, तीसरी हमारी सबसे बड़ी आबादी, पहला अल्पसंख्यक का है, दूसरा हमारे यादव का है, तीसरा हाँ जी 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 जी।
अल्पसंख्यक तो कई जातें होती है, एक जाति की हम बात कर रहे हैं। आप दूसरी सबसे बड़ी आबादी वाले हैं कास्ट, लेकिन फिर भी लोकसभा चुनाव में जिस तरह से देखा गया कि कुशवाहा समाज हर जगह है और हर जगह भूमिका में रहे, लेकिन
कहीं ना वही वही तो
तो आखिर इसको आप कैसे अभी तक तो उपेंद्र कुशवाहा इसको नहीं पार पाए, सम्राट चौधरी नहीं पार पाए, आप क्या पार पाए?
मैं वही बोल रहा हूँ कि कहीं ना कहीं कुशवाहा समाज जो है वो आज के टाइम में एकत्रित नहीं है। कोई ऐसा लीडर नहीं आ, ऐसा लीड करने वाला मिला है कि जो कुशवाहा समाज को एक जगह एकत्रित कर पाए। इसमें सच्चाई है। अगर ऐसा एकत्रित कर पाते तो आज हमारी इतनी बड़ी आबादी होने के बाद आज उपेंद्र जी हमारे गार्जियन हैं, उनको एक टिकट नहीं मिलती। आपको पता है जिसकी आबादी हमसे वन थर्ड है, तीन परसेंट वह है, उनको पाँच टिकट लोकसभा का दिया जा रहा है और हमारी आबादी चौदह परसेंट है, उनको एक टिकट दिया जा रहा है। तो ये सारे राजनीतिक दलों को भी पता है कि कुशवाहा कहीं ना कहीं तो बिखरा हुआ है, एक मंच पे नहीं है। तो हमें वही एक मंच पे लाना है ताकि हमें जितनी भागीदारी है उतनी बड़ी हमें अपनी हिस्सेदारी भी मिलनी चाहिए।
तो ये निशिकांत सिन्हा है जो कि अपने समाज के को भागीदारी के लिए ये यात्रा पर निकलने वाले हैं और इन्होंने साफ तौर पर कहा कि आगामी बिहार विधानसभा का चुनाव दो, दो हज़ार पच्चीस का जो विधानसभा चुनाव होगा उसमें हम भागीदारी निभाएंगे या नहीं निभाएंगे, लेकिन अपने समाज को मजबूत करेंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो चुनाव में भी आएंगे, नहीं तो हम अपने पार्टी के जो लीडर हैं उनको भी मजबूत करने का काम करेंगे। Parmanand Singh, ABP news, Patna.